नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है इस टेड़ी टाइम फर यू में इस व्यूडियो में हम देखेंगे 10 ऐसे टीप्स जिसके कारण आपकी स्कोर हमेशा हाई बन सकते हैं ठेके तो सबसे पहले हम देखते हैं अगर हमने फिक्स टाइम पर हमेशा पढ़ाई की है तो हमारे स्कोर आटोमेटिकली इंक्रीज होते हैं आप में से कहीं लोगों ने यह experience कर रखा होगा ठेके जो की मतलब पढ़ते हैं रोज उनके आटोमेटली वो कित्ते भी समझदार हो लेकिन अपने आप उनके मार्क्स कम हो जाते हैं ठेके और यह फिक्स टाइम केसे होना चाहिए यह फिक्स टाइम आपने माल लिया की दो घंटे आपको रोज पढ़ना है तो इसमें आपको कोई अधर काम नहीं करना है आपको जो प यूसफुल हो ओंगे है यह नेक्स देखते है सकेंड है कि रिडिंग is compulsory कि आप सब्सक्रीया कि charging सोच्ते होंकि यह यह क्यों लिछा है रीडिंग तो हम मुंमेसा करते हैं यह रेव cuma अशका नहीं है तो आप इस बात पे अंसर मितों बड़ा है तो उसको किया करतें अरे य में आजाएगा आपको आपको बार बार उसको अगर आप रीड करते रहेंगे तो आपका वो रिवीजन की तरह दिमाग में चलते रहेगा और आपको कुछ समय बाद वो याद हो जाएगा भले सो कितना भी टफ हो ठेके जैसे कि एक एक लेता हूं में कि अगर आप को पता है कि रात में सोना है तो आपको कोई आके बोलता है कि रात में सोने नहीं बच्पन से आदत होगी यह रात में सोने की टेके तो अगर आपने किसी चीज़ को बार बर पड़ा बार पड़ा बार पड़ा तो क्या होगा उसको समझ लोगे या हमारे साथ क्या होता है क्लास में श्रेंद बहुत ज्यादा होती हम कोई डाउट पूछते हैं तो टीचर के पास उतना टाइम नहीं होता है डाट भी देता है हमको कितनी फालतुगी चीज़े बताने के लिए मेरे पास टाइम नहीं है तो अब आप बड़े हो गए हो लेकिन आगे कौन बताएगा आपको कोई नहीं बताएगा सब यह बोलेंगे कि भाई बड़ी सी पढ़ाई कर लिए और उसके बाद कुछ भी नहीं हुआ है इसका क्योंकि आपने चीजों को समझा नहीं पढ़ लिया और छोड़ दिया उससे कभी भी कोश्चन नहीं पूछा कि य यह चीज अपनी लाइफ में कभी नहीं लाना है अगर आपको अच्छे स्कूर चाहिए तो आपको हमेशा कोश्चन पूछना चाहिए जो भी आपके दिमाग में चल रहे हैं कि यह कैसी हो गया इसका मतलब क्या है यह साही चीज़ आपको अपने टीचर से पूछना ठीक है इसको आसान तरीके से अगर आपको इंटरेश्ट नहीं उस चीज में तो हम कैसे कर सकते हैं आप उसको सुने अच्छे से कैसे सुन सकते हैं आप उस अंसर को या जो भी चीज आपको समझनी है उसका एक रिकोर्ड आपका खुद का बना लीजिए ठीक है मोबाइल मे आपने सेव कर लिए वीडियो उसको बार बार देख रहे हैं और अभी भी नहीं समझ में आ रहा है तो आप उसको प्राक्टिकली सोचिए वह कैसे होगा उसकी इमेज बनाई है तो जरूर कर लीजिए तो आपको वह जो टफ चीज है बहुत ही असान हो जाएगी आपके लि make targets to complete टेके हर दिन का आपको कुछ target बना लेना चीए रात में सोने से पहले आप target बना लेजी कि कल मुझे क्या क्या काम करना है अगर आपने target मतलब थोड़ा सा आज की दिन से जादा बना ले कि ये इतना में और थोड़ा सा पढ़ लूंगा कल तो क्या होगा दिरे दिरे अ अपने आप आपकी जो समझ है वो बढ़ेगी और आप जो पहले percentage बना रहे थे पहले जो score खड़ा करते थे अपने result में उससे ज्यादा आप अच्छा बना सकते हैं तो हमेशा खुद का record तोड़ने की कोसिस करना चाहिए ऐसा target बनाना चाहिए ठीक है अगला देखते हुआ इसका मतलब क्या है knowledge is important then degree मैंने यहाँ पर जो analysis किया है कि अगर एक बच्चे को हम यह बता देते हैं कि क्या है कि समझा देते हैं और उसको समझ में आ जाता है तो अगर कभी family में ऐसी problem होती है कि रिक्षा में कुछ समान लेके भेजवाना है बहुत सारा समान उसमें रखना है तो बच्चा एक copy pen में लाके पूरा shape size को measure करके बता सकता है कि समान आ सकता है कि नहीं आ सकता तो यहां पे उस बच्चे को यह पूछा जाएगा कि तू फिफ्ट में है और वहां फिफ्ट क्लास में आने के कारण तूने बता दिया नहीं उसने चीजों को समझा है अब डिग्री तो करी रहे है अब डिग्री तो मिलेगी मिलेगी पर knowledge नहीं मिला तो डिग्री का क्या मतलब होगा कागज की तरह इस्तमाल होगा आपके लिए अगली बात अगर कई बार मैं देखा है बच्चे डी मोटिवेट हो जाते हैं नहीं पढ़ते हना पढ़ाई कंटीनु नहीं करते सब्जेक्ट चेंज करना चाते हैं ऐसा क्यूं होता है मतलब बाहर की एंवार्मेंट को देखके मोटिवेट होने लगे हैं तो ऐसा ना करिया मोटिवेशन इस इंसाइड यू यह बात हमेसा याद रखे कि मोटिवेशन हमेसा आपके अंदर चुपा है आपको कोई ऐसा नहीं रसना पिला के चले गया तो आपको थोड़ा मजा आ आने लगा नहीं आपके अंदर वो चीछ चुपीती सामना अड़ल ने बता दी इसलिए आपको मोटिवेशन मिल रहा है तो आप एक खुट के बारे में सोचे कि आपने कित्ते बड़े-बड़े काम कि है ठीक है कि आपने पास्ट में कित्ते बड़े-बड़े काम कि है मैं चोटा से एक्जामपल लेता हूं जोब हमें साइकल चलाने नहीं आती है तो हम कित्ती बार गिरते हैं साइकल फिर भी सीखते है ना मजा आता है उसमें करने में तो इसलिए आप मोटिवेशन की ऐसा ढूणिए कि यह जो काम मुझे मिला है यह मेरे लिए एक चैलेंज है मै फेल हूंगा तो चलेगा लेकिन मैं इसके लिए ट्राय तो जरूर करते रहूंगा ठीक है और अगर आप जैसे मालों कल एक्जाम है आपको मितलब आज ही पढ़ने का समय मिला है तो आप ऐसे नहीं हारी हारी माली आप खुद से बोलिए कि ठीक है जित्ता हो गया मैं पढ़ते रहूंगा ठीक है आप अगर पूरी किताब को मितलब कुछ भी आप पढ़ रहे हैं तो आपने पढ़ लिया है समर लिया है तो कल कुछ ने कुछ ने कुछ लिख देंगे तो एक दिन में तो यसी प्लैनिंग हो सकती है इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकते तो आप मोटिवेशन के आपको बहार से जोरत नी मोटिवेशन आपके अंदर ही है अगली बात बताता हूं मैं आपको कि हैल्थ इस फर्स्ट ऐसा में क्यों बोल रहा हूं आपको देखो जितने भी अभी मतलब यह वीडियो देख रहे होंगे जो बहुत ही अच्छा पढ़ने वाल तो ऐसा हो जाता है बहुत सारे बच्चों से हो जाता है 95% में यह बता दू बच्चे जितने भी हुश्यार रहते हैं 95% में उनके साथ हेल्थ प्रोग्लम होने के करण वो फ्यूचर में कोई भी बड़ी चीज को अच्छीव करने में रुख जाते हैं तो आपको कोसिस करना नेक्स्ट है प्रिपेर यूर नोट्स ठीक है और वो भी अच्छे से बनाए ना कभी भी ऐसा मैं सोचना है कि यह नोट्स बना लिया बात में देख लूँगा एक्जाम आएगी तो अरे एक्जाम आएगी तो देख लेगा अब भी देख के बता तेरा नोट्स कितना अच् है तो नोट्स आप बना आते समय कोसिस करिए कि पैंसिल से अपने लेंग्विज में उसको समझने का तरीका भी लिख लीजे कि आपने उसको कैसे समझा था ठीक है या एक मतलब नोट्स डाल दीजिए कि इस तरह से मैंने समझा इस कॉंसेप्ट को तो ज्यादा आसान अगला देखते हैं जो हाइस को जितने भी एचीवर से वह कभी अपने आपको इंप्रूफ करने पर धियान जैते हैं ठीक है तो डॉन्ट अगर आपको भी हाइस को चाहिए कि आपके मांक्स अच्छा आने चीए ठीक है तो उसके लिए आप खुद पर हाड़ वर करिए ठी पोजिटिव रही है ठीक है हर सिच्वेशन में आपके मांक्स कम भी आ रहे ना तो नहीं अगली बार आने तो अगली बार मतलब एक्जाम को मैं और अच्छे से करूंगा ऐसा क्यों है कि मतलब अरे मेर से तो होता नहीं है ये कौन सी बात ही है सूरज रोज उग रहे रोज डूब रहे तो इसका मतलब क्या है कि मतलब ज्यादा गर्मी हो गई तो अब सूरज कल कम उगेगा क्या नहीं उसका जो समय है वो उतनी देर उगेगा भई ठेक है तो आपको इतना मोटिवेट्स मतलब खुद पर पावर रखिए सब कुछ आसान है दुनिया में करना ठेक ह तो यह 10 टिप्स में आपको बता दिये तो सभी को best of luck आप सभी की exam के लिए